नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे बहुत ही गंभीर समस्या के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों फैटी लीवर। आजकल की लाइफ स्टाइल चेंज होने के कारण फैटी लीवर की प्रॉब्लम्स पेशेंटों में हमें सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। अत्यधिक मात्रा में नॉनवेज का सेवन करना, अत्यधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन करना, अत्यधिक मात्रा में एंटीबायोटिक का यूज करना, इंसुलिन का डिस्टर्बेंस होना, हार्मोनल का डिस्टर्बेंस होना, ऐसी कई तरह के कॉज होते हैं जिसके कारण पेशेंटों में हमें फैटी लीवर की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको फैटी लीवर के कुछ कॉमन सिम्टम्स के बारे में बताऊंगा कि फैटी लीवर में क्या कॉमन सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे, किन कारणों की वजह से हो जाता है और विशेष बात कि किन किन होम्योपैथिक दवाओं से इस समस्या को हम परमानेंट हंड्रेड परसेंट क्योर कर सकते हैं। दोस्तों, होम्योपैथिक में बहुत ही इफेक्टिव इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। यदि इस मेडिसिन का यूज आप टाइम टू टाइम करते हैं, कुछ परहेज आप करते हैं, तो यह प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। यहाँ पे जो मेडिसिन मैं आपको बताने वाला हूँ, मेडिसिन का जो डोज है, मेडिसिन का जो रिपीटेशन होता है, वह बहुत ही ज्यादा मायने रखता है, जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं। एक छोटा सा कॉम्बिनेशन भी मैं आपको बताऊंगा जो फैटी लीवर के साथ आप यदि यूज करते हैं या बायोकेमिक कॉम्बिनेशन है। यदि जिस पेशेंटों को फैटी लीवर की प्रॉब्लम है, काफी मेडिसिन है उन्होंने यूज कर ली है, फिर भी आपको उनको रिलीफ आपको देखने को नहीं मिल रहा है, तो यह कॉम्बिनेशन आप जरूर यूज करें। बायोकेमिक मेडिसिन का यह कॉम्बिनेशन है और very effective top five homeopathic medicine मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। यदि आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें। यदि आपके परिवार में फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को उन तक शेयर कर दें ताकि सभी इस वीडियो को देखकर मेडिसिन को यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सीधे बात करेंगे फैटी लीवर की प्रॉब्लम्स के बारे में। दोस्तों, यह एक बहुत ही गंभीर प्रॉब्लम है। यदि किसी पेशेंट को यह प्रॉब्लम हो जाती है तो काफी लंबे समय तक पेशेंट इस बीमारी से सफर करते रहता है। इसके होने के कई तरह के कारण होते हैं। यह एग्जैक्ट कोई कॉज नहीं है कि किन कारणों की वजह से हो जाता है, पर कुछ स्पष्ट कारण भी इसमें बताए गए हैं मेडिकल साइंस में। पहले नंबर पे आता है दोस्तों अल्कोहल का ज्यादा मात्रा में सेवन करना। जो पेशेंट्स अल्कोहल का ज्यादा सेवन करते हैं, जो पेशेंट नॉनवेज का ज्यादा सेवन करते हैं, मिर्च मसालों का अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं, एंटीबायोटिक का ज्यादा यूज करते हैं, तो उनमें फैटी लीवर के होने के चांसेस सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं। जेनेटिक हिस्ट्री यानी परिवार में, फैमिली में किसी को फैटी लीवर की प्रॉब्लम रही है तो आपको यह फैटी लीवर होने की प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। यह कुछ कॉज है जिनके कारण पेशेंटों में फैटी लीवर की प्रॉब्लम हो ही जाती है। यदि आप नॉनवेज और अल्कोहल का ज़्यादा सेवन करते हैं, काफ़ी लंबा समय हो गया है, तो एक बार अल्ट्रासाउंड जरूर करवा लीजिए, सावधान आप हो जाइए और उसका ट्रीटमेंट आप जरूर कर लीजिएगा। और मैं जो मेडिसिन आपको बता रहा हूं वह मेडिसिन आप जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि फैटी लीवर तीन प्रकार का होता है, grade one fatty liver, grade two और ग्रेड थ्री। तीन ग्रेड में आता है। यदि ग्रेड थ्री में आप पहुंच गए हैं तो लीवर फेल्योर होने के चांसेस भी उसमें देखने को मिलते हैं। लीवर काम नहीं करता है और लीवर हमारे बॉडी का बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। ये जिस दिन यह लीवर काम करना बंद कर देगा तो लीवर ट्रांसप्लांट भी किए जाते हैं और बहुत ही इसका जो ट्रीटमेंट होता है काफी कॉस्टली होता है और हर पेशेंट्स के लिए अफर्ट नहीं होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो ये यूएसजी अल्ट्रासाउंड सोनोग्राफी जरूर करवा लीजिएगा। और यहाँ पे जो मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको सेवन करना है। सिम्टम्स कुछ मैं आपको बता देता हूँ। लीवर के पास हल्का हल्का सा दर्द महसूस होना, हल्का हल्का पेन यानी कि हल्का हल्का दर्द वहां पे बना रहेगा। उल्टी की इच्छा आपको हमेशा बनी रहेगी, कई बार हमेशा उल्टी की इच्छा होगी। कई बार आपको भूख नहीं लगेगी, प्रॉपर तरीका से भूख नहीं लगेगी। वजन आपका कई बार बढ़ने लगेगा या फिर आपका वजन लूज होने, कम होने लगेगा। यह कॉमनली सिम्टम्स है। चेहरे का कलर हल्का सा पीला दिखने लगेगा। शरीर में हल्की सी सुस्ती सुस्तीपन आपको देखने को मिलेगी। प्रॉपर तरीका से नाइट में नींद नहीं आएगी। इस तरह के जो सिम्टम्स है फैटी लीवर के सिम्टम्स है और उल्टी की इच्छा होना, खाना खाने में मन ना लगना, इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। यदि इस तरह के सिम्टम्स हैं तो आप सावधान हो जाए। जो मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूं उसका सेवन आप करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों चिलीडोनियम। चिलीडोनियम तीन केस में यूज की जाने वाली बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। जॉइंडिस का नाम आपने सुना होगा। यदि किसी पेशेंट को जॉइंडिस पीलिया हो जाता है, जिन पेशेंटों को गाल ब्लैडर की पथरी हो जाती है जिसे पित्ताशय की पथरी कहा जाता है, उसमें भी चिलीडोनियम मदर टिंचर फॉर्म में यूज की जाती है। और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों फैटी लीवर। जिन पेशेंटों को फैटी लीवर की प्रॉब्लम हो जाती है, इन तीन कंडीशनों में चिलीडोनियम मदर टिंचर फॉर्म में यूज की जाती है। पेशेंट्स को इसका सिम्टम्स की यदि हम बात करें तो पेशेंट्स को उल्टी की इच्छा होती है, रसोई की गंध से पेशेंट्स को उल्टी की इच्छा होती है और पेशेंट्स की जो जीभ है, जो टंग है, सफेद कलर का परत उसमें जम जाता है, हल्का सा येलो होता है और जो जीभ के किनारे होते हैं वह रेड कलर के हो जाते हैं। पेशेंट्स को कब्ज की प्रॉब्लम होती है, पेशेंट्स को प्रॉपर तरीके से भूख नहीं लगती और लीवर की जगह पे पेट में हल्का सा दर्द महसूस होता है और हल्का सा कड़ापन वहां पे महसूस होता है, तो पेशेंट्स को चिलीडोनियम मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इस तरह के सिम्टम्स आप में हैं तो चिलीडोनियम आप मदर टिंचर फॉर्म में ले सकते हैं। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, यह पोटेंसी के फॉर्म में भी आती है। चिलीडोनियम का ज्यादा से ज्यादा आपको मदर टिंचर में सेवन करना है। आधे कप पानी में 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर में, 20 बूंद रात में कंटिन्यू तीन महीने तक यूज करिएगा। धीरे धीरे करके आपके सिम्टम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे और आपकी फैटी लीवर की प्रॉब्लम धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगी। इसे पोटेंसी के फॉर्म में भी यूज किया जाता है। पोटेंसी के फॉर्म में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को पेशेंटों को दिया जाता है, पर यह डॉक्टर के निरीक्षण के अंतर्गत ही दिया जाता है। पोटेंसी के फॉर्म में मदर टिंचर का सेवन आप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट और बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है दोस्तों, मैं आप पिक्चर लगा देता हूं, इसे भी आप देख लीजिए। कार्डस मेनियारस, मैं आप पिक्चर लगा देता हूं, आप देख लीजिए। कार्डस मेनियारस बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। यह लीवर के लिए जादुई की तरह काम करने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन है। यदि कहीं भी फैटी लीवर की प्रॉब्लम आती है, यदि कहीं भी जॉन्डिस की बात आती है या कहीं भी गाल ब्लडर पथरी की बात आती है तो इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। तीनों केस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, जिस तरह से चिलीडोनियम का यूज किया जाता है, पर इसके सिम्टम्स चिलीडोनियम से अलग होते हैं। इसमें जो फैटी लीवर की पेशेंट्स को प्रॉब्लम है, जहां पे लीवर है वहां पे यदि पेशेंट्स को दबाया जाता है तो जो लीवर होता है वह हार्ड हो जाता है, वहां पे कड़कपन पेशेंटों को हमें देखने को मिलता है। पेशेंट्स को उल्टियां की इच्छा होती है, कई बार पेशेंट्स को उल्टियां जो होती है खून की भी हो जाती है, तो कार्डस मेरियानस उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। पेशेंट्स का जो मुंह का स्वाद होता है वह कड़वा होता है। पेशेंट्स को भूख जो है प्रॉपर तरीका से नहीं लगती है, नींद प्रॉपर तरीका से नहीं आती है और इसका विशेष असर जो होता है लेफ्ट साइड दर्द हमें पेशेंटों में देखने को मिलता है, तब कार्डस मेरियानस पेशेंट्स को देने की आवश्यकता होती है। विशेषकर इस मेडिसिन का यूज मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। जिस मदर टिंचर, जिस कप में आप पानी में चिलीडोनियम को यूज कर रहे हैं उसी कप में Cardus marianus mother tincture form में आप यूज कर सकते हैं। पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में इस मेडिसिन को मिला के आप यूज करिए। आपकी फैटी लीवर की जो प्रॉब्लम्स है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसका use only for mother tincture में ही करना है, पोटेंसी के फॉर्म में इस मेडिसिन का यूज नहीं किया जाता। थ्री एक्स में भी इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है, बहुत ही इफेक्टिव है दोस्तों, जिसका नाम है चियोनेंथस वर्जिनिका। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। इस मेडिसिन का यूज मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। इसके यदि सिम्टम्स की यदि हम बात करें तो इसके पेशेंट्स की जो आईलिड्स होती है वह पीले कलर की दिखाई देती है। पेशेंट्स को उल्टी की हमेशा इच्छा बनी रहती है। यदि लीवर में हार्डनेस आने लगी है तो इस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। पेशेंट्स का जो मुंह का स्वाद होता है वह कड़वा होता है और पेशेंट्स को उल्टी की इच्छा इसमें पेशेंटों में हमें देखने को नहीं मिलती है। पेशेंट्स को बहुत ज्यादा हार्ड स्टूल होता है और स्टूल का कलर भूरे कलर का हमें पेशेंटों में देखने को मिलता है और पेशेंट्स के लीवर वाले रीजन में हल्का हल्का दर्द बना रहता है। तो उसमें इस मदर टिंचर का यूज किया जाता है। इस मदर टिंचर का यूज एक कप पानी में 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर में, 10 बूंद रात में किया जाता है। यदि कॉम्बिनेशन की यदि हम बात करें तो 100 ml की खाली फाइल लेके तीनों मदर टिंचर को मिला के आप रख सकते हैं। और इस मदर टिंचर को आपको लेना है 40 बूंद सुबह, 40 बूंद दोपहर में, 40 बूंद रात में, इक्वल क्वांटिटी में 100 ml में मिलाना है। इसे आप लेते रहिएगा, फैटी लीवर की प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। साथ में एक बायोकेमिक कॉम्बिनेशन में आपको और बताने बता रहा हूं, यदि इसको लेते हैं तो पूरी तरह से आपकी फैटी लीवर की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन की यदि हम बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन आती है लाइकोपोडियम। लीवर में बहुत ही अच्छा काम करने वाली ओनली फॉर लाइकोपोडियम सबसे अच्छा काम करती है। पेशेंट्स थोड़ा सा भी खाना खाता है तो पेशेंट्स को ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा खाना खा लिया है, पेट फूला फूला सा लगता है। लीवर वाले रीजन में हल्का हल्का सा पेशेंट्स को दर्द बना रहता है। पेशेंट के शाम के समय उकाइयों की इच्छा होती है, उल्टियों की पेशेंट्स को इच्छा होने लगती है। सिर में हमेशा भारीपन लगा रहता है, सुस्तीपन हमेशा बेचैनी पेशेंट्स को महसूस होते रहती है। तो पेशेंट्स को लाइकोपोडियम मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। जब भी लाइकोपोडियम मेडिसिन का यूज करेंगे तो 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह और 4 बूंद शाम को डायरेक्ट टंग डोज दिया जाता है। कम से कम इस मेडिसिन का यूज 40 दिन तक किया जाता है। 40 दिन के बाद इस मेडिसिन को बंद कर दिया जाता है। बाकी जो मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया है वह कंटिन्यू चलते रहता है। अब बात आती है दोस्तों बायोकेमिक मेडिसिन की। एक छोटा सा कॉम्बिनेशन है जो फैटी लीवर में बहुत ही अच्छा काम करता है। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं। तीन बायोकेमिक मेडिसिन आपको लेके आने हैं। पहले नंबर पे आने लेके आना है दोस्तों नाइट्रम फॉस। नाइट्रम फॉस के ऊपर मेरा पर्सनली वीडियो है, वहां वीडियो आप देख सकते हैं। जब भी लीवर में किसी भी तरह का कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, पेट में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन होना, कब्ज बनना, उल्टी की उल्टी की इच्छा होना, गैस एसिडिटी प्रॉब्लम होना, तो नाइट्रम फॉस उसमें यूज किया जाता है। लीवर में हल्की तरह से सूजन भी आ जाती है तो नाइट्रम फॉस का यूज किया जाता है। यह आपको लेके आना है बारह एक्स पोटेंसी में। नेक्स्ट मेडिसिन लेके आना है दोस्तों फेरम फॉस। फेरम फॉस हमारे शरीर में खून को भी बढ़ाती है और जब फैटी लीवर की प्रॉब्लम हो जाती है तो हम खाना प्रॉपर तरीका से नहीं खाते तो खून की हमारे शरीर में कमी हो जाती है, तो यह खून की हमारे शरीर में पूर्ति को पूर्ति करता है। फेरम फॉस लेके आना है आपको बारह एक्स में, ठीक है। और नेक्स्ट मेडिसिन लेके आनी है दोस्तों कालीफॉस। कालीफॉस लेके आनी है आपको सिक्स एक्स में। ये तीनों मेडिसिन को आपको बराबर मात्रा में मिला लेना है, या आप इसे मिक्सी में पीस के भी रख सकते हैं। इसमें मिक्सी में आप पीस के रख लीजिएगा, 25 ग्राम की डब्बी में आप मिला लीजिएगा और आपको इसका पाउडर फॉर्म में लेना है, आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम को। यह मीठा पाउडर है, आप आसानी से खा सकते हैं। सुबह और शाम को आपको लेना है। फैटी लीवर की जो प्रॉब्लम है आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोबारा आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। यदि आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो परहेज आपको अवश्य करने चाहिए। नॉन वेज का सेवन आपको नहीं करना है, अल्कोहल का सेवन आपको नहीं करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है।
और बहुत ज्यादा तेल वाली चीज आपको का, तेल वाली चीजों का सेवन नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। यदि आपको ग्रेड थ्री फैटी लीवर की प्रॉब्लम है, ग्रेड टू फैटी लीवर की प्रॉब्लम है, काफी लंबे समय से फैटी लीवर के लिए आप परेशान हैं, यदि आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में Whatsaap number दे देता हूं, आप हमसे भी ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।